हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन पर क्लिक करके औल नौटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लें ताकि आप देख पाए हमारे सारे वीडियो सबसे पहले बॉलिवोड में अपनी एक्टिंग का जलवा दिखा चुके विक्की कोशल आजकल अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर काफी सुर्कियों में है पिछले कुछ दिनों से खबर आ रही थी कि विक्की और हरलीन से टी के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा और दोनों का ब्रिक अप हो गया है हाला कि इस बारे में हरलीन ने कोई कमेंट नहीं किया लेकिन विक्की कोशल ने इस मामले पर चुप़ी तोड़ दी है दरसल विक्की ने एक इंटर्व्यू के दोरान बताया कि उनका रिलेशनशिप स्टेटस क्या है विक्की ने कहा आजी मैं सिंगल हूँ अभी देखो अकेला जब विक्की से पूछा गया कि क्या वाकई में सिंगल हैं तो विक्की ने लंबी सास भरते हुए कहा सिंगल एक दम इसके तुरंद बाद विक्की ने कहा कि रेडी टू मिंगल विद दा ओडियंस बता दें कि हरलीन और विक्की लंबे समय से एक दूसरे को डेट कर रहे थे ऐसे में दोनों के अचानक ब्रेक अप की खबर चौका देने वाली है इससे पहले करण जोहर के शो काफी विद करण में विक्की ने कहा था कि वो एक सही शक्स को डेट कर रहे हैं विक्की के इस बयान से लगा था कि वो हरलीन के लिए काफी सीरियस है शो में ही उन्होंने ये बात कुबूली थी कि वे सिंगल नहीं है विक्की की प्रोफेशनल लाइफ की बात करें तो वो जल्दी फिल्म तख्त में नजर आने वाले हैं करण जोहर की इस फिल्म में विक्की के साथ आलिया बटर अणवीर सिंग और करीना कपूर खान भी लीड रोल में है दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपका इस बारे में क्या विचार है ये हमें नीचे दिये कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताएं